एक दिन गौतम बुद्ध अपने एक शिष्य के साथ किसी गांव में प्रवचन देने जा रहे थे। दोनों थक चुके थे और अंधेरा होने से पहले दूसरे गांव पहुंच जाना चाहते थे ताकि उन्हें सारी रात जंगल में ना बितानी पड़े। थोड़ा आगे जाकर गौतम बुद्ध ने खेत में काम कर रहे एक बूढ़े किसान से पूछा, भाई दूसरा गांव अभी कितना दूर है? बूढ़े किसान ने कहा, ज्यादा दूर नहीं है, आप चिंता मत कीजिए, मुश्किल से 2 मील ही होगा और फिर आप पहुंच जाएंगे। 2 मील का सफर तय हो चुका था, लेकिन अभी तक कोई भी गांव नहीं आया था। वे दोनों बहुत थक चुके थे। थोड़ा चलने के बाद उन्हें एक बूढ़ी औरत मिली, जिससे बुद्ध ने पूछा, पास वाला गांव यहाँ से कितनी दूर है? वो औरत बोली, ज्यादा दूर नहीं है, बस 2 मील और आप लगभग पहुंचने ही वाले हैं। इस पर गौतम बुद्ध मुस्कुराए और बूढ़ी औरत भी। उनका शिष्य सोच रहा था कि इसमें मुस्कुराने की क्या बात है। वो दोनों 2 मील फिर चले, लेकिन अभी भी कोई गांव नहीं आया। बुद्ध ने फिर रास्ते में मिले व्यक्ति से वही प्रश्न पूछा और हर बार की तरह वही जवाब मिला जो बाकी सब दे रहे थे, और फिर वही मुस्कुराना। यह सब देखकर बुद्ध के शिष्य को गुस्सा आ गया और वो बोला, मैं अब और आगे नहीं चलने वाला, मैं थक गया हूँ। ऐसा लग रहा है कि हम वो 2 मील का सफ़र कभी तय ही नहीं कर पाएंगे। जिससे भी रास्ता पूछो वो 2 मील बोलकर मुस्कुरा देता है। आप मुझे बस इतना बताएं कि आप क्यों मुस्कुरा रहे थे? 2 मील रास्ता बताने के बाद आप भी मुस्कुरा रहे थे और वो भी, इसकी क्या वजह है? क्या वो लोग हमसे झूठ बोल रहे थे? गौतम बुद्ध ने कहा, हमारा मन एक ही है, बस थोड़ा दूर और फिर मंजिल आपके सामने होगी। ऐसा सुनकर मैं मुस्कुराया, वो भी मुस्कुरा दिए। मैं भी पूरी जिंदगी यही काम करता था और लोग अंत में वहां पहुंच ही जाते थे जहां उन्हें पहुंचना होता था। पर शुरू में ही अगर हम उन्हें ये बता दें कि मंजिल अभी बहुत दूर है और वहां तक पहुंचना इतना आसान नहीं है, तो वो लोग पहले ही हार मान लेंगे और फिर धीरे धीरे आगे बढ़ने का हौसला भी खो देंगे। लेकिन बस थोड़ा दूर और कहकर 200 मील का सफ़र भी कब पार हो जाएगा ये हमें पता ही नहीं चलेगा। बस थोड़ा दूर और, यही है सफलता का मूल मंत्र। जो लोग ये बात समझ जाते हैं वो धीरे धीरे ही सही, लेकिन अपनी मंजिल की तरफ बढ़ते रहते हैं और एक दिन ऐसा आता है कि उनकी मंजिल उनके कदमों में आ जाती है। सफलता अक्सर हमें बहुत दूर लगती है, क्योंकि सफलता मिलना एक सपने की तरह होता है जिसकी उम्मीद बहुत दूर होती है। हमें बस इतना करना है कि खुद को पॉजिटिव रखकर उस सपने की तरफ बढ़ते जाना है। बेशक शुरुआत में आपको कोई रिजल्ट ना मिले तो उससे परेशान बिल्कुल नहीं होना। बस खुद से इतना कहें कि बस थोड़ा दूर और। किसी भी नए काम या नई चीज़ को शुरू करते ही हम उसमें सफल नहीं हो जाते। आप जब भी किसी नए काम की शुरुआत करें तो अपने आप को फेलियर्स के लिए हमेशा तैयार रखें और जब भी फेलियर्स आएँ तो उनकी वजह से खुद को कभी ना रोकें। अपनी मेहनत और लगन से अपने आप को आगे बढ़ाते जाएं, क्योंकि एक ही जगह पर रुके रहने से कहीं ज़्यादा अच्छा होता है लगातार धीरे धीरे चलते रहना।
रुके हुए लोग कभी भी अपनी मंजिल तक नहीं पहुंच पाते, लेकिन जो लगातार कोशिश करते रहते हैं वो अपनी मंजिल पर एक दिन जरूर पहुंच जाते हैं। इसलिए जब भी किसी काम को लेकर आपका हौसला कम होने लगे तो खुद से बस इतना कहें, बस थोड़ा दूर और, फिर देखना मंजिल आपके सामने होगी। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि इस कहानी के माध्यम से आप समझ पाए होंगे कि इस जीवन में कुछ भी असंभव नहीं है। हम वह सब पा सकते हैं जो हम पाना चाहते हैं। मित्रों, उम्मीद करता हूं आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर भी करें। अपना कीमती समय हमें देने के लिए आपका धन्यवाद।